एक छोटे से गाव में एक लर्का था जिसका नाम तिलक था। तिलक का सपना था कि वह आकाश में उर सके, जैसे पक्षी। वह हमेशा उजायों के ओर देखता और सोचता कि वह भी एक दिन उर सकेगा। उसके पार साधन नहीं थे, लेकिन उसकी इच्छा शक्ती प्रबल थी। गाव में एक दिन एक हवाई खेल प्रतियोगिता का आयोजन हुआ, जिसमें लोगों को अपने स्वयम के बनाए हवायंद के माध्यम से उडान भरनी थी। तिलक ने सोचा कि यह उसका मौका है, उसने सोचा और एक पुरानी किताब से हवायंद बनाने के लिए सामगरी जुटानी शुरू कि, उसने पुराने बर्तन, लकड़ी और कपड़े से एक साधारन हवायंद तयार किया, जब प्रतियोगिता का दिन आया, तो तिलक का हवा पर न पहुंच सका, लेकिन उसकी कोशिश और मेहनत ने सबको प्रभावित किया, प्रतियोगिता के अंत में, तिलक को सपने देखने वाला पुरस्कार मिला, तिलक ने सीखा कि सपनों को साकार करने के लिए केवल संसाधनों की आवश्यक्ता नहीं होती, बल्कि इमानदार हिम्मत और प्रयास की भी आवश्यक्ता होती है, इस कहानी से हमें ये सिख्षा मिलती है कि सपनों को साकार करने के लिए हमें इमानदारी और मेहनत की जरूरत होती है, संसाधन सीमित हो सकते हैं, लेकिन सही दिशा और हिम्मत से हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं